सूत जी कहते हैं, महा प्राग्य महा मते, शिव रूप शौनक, अब मैं संशेड में रुद्राक्ष का महात्म बता रहा हूँ, सुनो, रुद्राक्ष शिव को बहुत प्रिय है, इससे पर आमपावन सा वजना चाहिए, रुद्राक्ष के दर्षन से, इस पर्ष से तथा उस परजाब करने से समस्त पापों का अपरहंड करने वाला माना गया है। मुने पूर्भुकाल में परमात्मा शिव ने समस्त लोकों का उपकार करने के लिए देवी पारवती के सामने रुद्राक्ष की महिमा का वर्णन किया था। भगवान शिव बोले, महश्य शिवे, मैं तुम्हारे प्रेम बस भगतों के लिए हित की कामना से रुद्राक्ष की महिमा का वर्णन करता हूँ। तो सुनो, महेशानी, पूर्वकाल की बात है, मैं मन को सयम में रखकर हजारों देव्य वर्षों तक घोर तपस्य में लगा रहा। एक दिन सहसा मेरा मन शुब्ध हो उठा। परमेश्मरी, मैं संपूर्ण लोकों का उपकार करने वाला स्वतंत्र परमेश्मर हूँ। अतह, उस समय मैंने लीला वर्ष ही अपने नेत्र खोले, खोलते ही मेरे मनोहर नेत्र पुटों से कुछ जल्की बूने गिरी, आसु के उन बूनों से वहां रुद्राक्ष नामक ब्रक्ष पैदा हो गया, भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए ये अशुर विंदू इस्थ अंका, मल्याचल, सहस्रग्री, काशी तथा अन्य देशों में भी उनके अंकुरों गाए, बे उत्तम रुद्राक्ष असहा पाप समुहों का भेदन करने वाले तथा शुर्तियों के भी प्रेरखें, मेरी आग्या से वे ब्रामहन, छत्रिय, वैश और शुद्र जाती के लि पीत तथा कृष्ण जानने चाहिए, मनेश्यों को चाहिए कि विक्रम शे वर्ण के अनुसार अपनी जाती का ही रुद्राक्ष धारन करें, भोग और मोक्ष की इक्ष्या रखने बाले, चारों वर्णों की लोगों और विशेस्त हैं, शिव भक्तों को शिव पार्वती की प्रसंदता के लिए रुद्राक्ष के फलों को अवशिधारन करना चाहिए, आउले के फल के बाराबर जो रुद्राक्ष हो, वाईश्रेस्ट बताया गया है, और जो बेर के फल के बाराबर हो, उसे मध्यम श्रेणी का कहा गया है, और जो चने के बाराबर है, उसकी कि हिद कामना पारवति थुम भले भाति प्रेम पूरवक इस विशह को सुनो महेशवरी जो रुद्राक्ष बेर के फल के बराबर होता है उतना छोटा होने पर भी लोक में उत्तम फल देने वाला होता है तथा सुक्साभागी की ब्रधी कराने वाला होता है और जो रूदराक्ष आउले के फल के बराबर होता है वैस समस्त आरिस्टों का नास करने वाला तथा जो गुंजा फल के समान मोटा होता है वैस समपुन मनोरतों की फलों के सिध्धी करने वाला होता है रुद्राक्ष जैसे जैसे छोटा होता है वैसे वैसे अधिक फल देने वाला होता है एक एक बड़े रुद्राक्ष से एक एक छोटे रुद्राक्ष को विद्वानों ने दस गुना अधिक फल देने वाला बताया है पापों का नाश करने के लिए रोद्राक्ष धारन करना अवश्य बताया है इससे निश्रही संपून अभीस्ट मनुरतों का साधक है अतह अवश्य है उसे धारन करना चाहिए परमेश्वरी लोग में मंगल में रोद्राक्ष जैसा फल दैने वाला देखा जाता है बैसी फल दाईनी दूसरी कोई माला नहीं दिखाई देती है देवी सामान आकाय प्रकार वाले चिकने मजबूत इस्थुल कंठक युक्त और सुन्दर रोद्राक्ष अभी लश्यत पदार्थों के दाता तथा सदेव भोक और मोक्ष देने वाले हैं जिसे कीडों ने दूशित कर दिया हो और जो तूटा फूटा हो जिसमें उभरे हुए दाने ना हो वह वरण युक्त तथा जो पूरा पूरा गोल नहो इन पाचों प्रकार के रुद्राक्षों को त्याग देना चाहिए जिस रुद्राक्ष में अपने आप ही डोरा पिरोने की यूग छिद्र हो गया हो वही सबसे उत्तम माना गया है जिसमें मनुष्य के प्रयत्न से छेत किया गया हो वह मध्यमश्रनी का होता है रुद्राक्ष धारं बड़े-बड़े पातों को का नाश करने वाला होता है इस जगत में ग्याराए सो रुद्राक्ष धारं करके मनुष्य जिस फल को पाता है उसका वड्नन सेक्डो बर्षों में भी नहीं किया जा सकता भक्तिमान पुरुष साड़े पास सु रुद्राक्ष के दानों का सुन्दर मुकुट बना ले और उसे सिर्पा धारन करे 308 दानों का लंबे सूत्र में पिरोकर एक हार बना ले वैसे वैसे तीन हार बना कर भक्ति परायन पुरुष उसे यगो पवीत तयार करे और उसे यथा इस्थान धारन किये रहे इसके बाद किस अंग में कितने रुद्राक्ष धारन करने चाहिए यह बताकर सूत्जी बोले महर्शियों मूल मंत्र से ही समस रुद्राक्षों को धारन करे। काले रंका रुद्राक्ष धारन करना चाहिए। यह बेदोक्त मार्ग है। ब्रह्मचारी बानप्रस्त, ग्रहस्त और सन्यासी, सबको नियम पूर्वक रुद्राक्ष धारन करना उचित होता है। इसे धारन करने का सौभाग बड़े पुन्य से प्राप्थ होता है उमें पहले आउले के बरावर और फिर उससे भी छोटे रुद्राक्ष धारन करें जो रोगी हो जिनमें दाने ना हो जिनें कीडों ने खालिया हो और जिनमें पिरों ने योग छेदना हो ऐसे रुद्राक्ष मंगल कारी पूर्षों को नहीं धारन करना चाहिए रुद्राक्ष मेरा मंगल मैध लिंग विग्र है वह आंतोत वटवा चने के बरावर लगुतर होता है सूख्ष में रुद्राक्ष को हिस्सदा प्रशस्त माना गया है सभी आश्रमों, सभी वर्नों, इस्त्रियों और शुद्रों को भी भगवान शिव की आज़्या के अनुसार सदे रुद्राक्ष धारन कलना चाहिए यतियों के लिए प्रणाव के लिए उच्चारण पूर्बक रुद्राक्ष धारन कलने का बिधान है जिसके ललाट में तृपुन लगा हो और सभी अंग रुद्राक्ष से वेभूशत हो रहे हो जो महामर्तुंजय का जाप कर रहा हो उसका दर्शन करने से साक्षात रुद्र के दर्शन का फल प्राप्थ होता है पारवती रुद्राक्ष अनेक प्राकार के बताए गए हैं मैं उनके भीदों का वर्णन करता हूँ बे भेद भूग तथा मोख शुरूप फल देने वाले होते हैं तुम उक्तम भक्ती भाव से उनका परिश्य सुनो एक मुख वाला रुद्राक्ष साक्षा शुब जी का सवरूप है बहे भोग और मोख शुरूप फल प्रतान करता है जहां रूदराक्ष की पूजा होती है, बहां से लक्ष्मी दूर नहीं जाती है। दो मुखवाला रूदराक्ष देव देवेश्वर कहा गया है। तिस्थित होती हैं चार मुख वाला रूद राक्ष साक्षात ब्रह्म्ह का रूप हैं समर्थ होता है सब को मुक्ति देने वाला तथा संपुण मनुवांचित तप्रदान करने वाला होता है पंच मुख रुद्राक्ष समस्त पापों को दूर कर देता है छे मुख वाला रुद्राक्ष कार्तिक ये का सौरूप है येदि दाहनी भुजा में उसे धारन किया जाए तो धारन करने वाला मनुशिर ब्रह्म हत्या आदी पापों से मुक्त हो जाता है इसमें कोई शंशय नहीं है महिश्वरी साथ मुख वाला रुद्राक्ष अनंग स्वरूप और अनंग नाम से प्रसिद्ध है देवेशी उसे धारन करने से दरिद्र भी ऐश्वरे शाली हो जाता है आठ मुख वाला रुद्राक्ष अस्टमूर्ति भैरो रूप है उसको धारन करने से मनुख पूरुनायू होता है और मृत्यू के पश्चात शूलधारी शंकर हो जाता है नौमुख वाले रुद्राक्ष को भैरो तथा कपिल मुनी का प्रतीक माना गया है अथवा नौरुख धारन करने वाली महेश्वरी दुरुगा उसके अधिस्ठात्री देवी मानी गई है जो मनुख भक्ति परायन हो अपने बाए हाथ में नौमुख रुद्राक्ष धारन करता है वह निश्यत ही मेरे सामान सर्विश्वर हो जाता है इसमें शंशय नहीं है महेश्वरी दस मुख वाला रुद्राक्ष साक्षात्व भगवान विश्णू का रूप है देवेश्य उसको धारन करने से मनुष्य के संपूर्ण कामनाएं पूर्ण हो जाती है परमेश्वरी ग्यारा मुखवाला जो रुद्राक्ष है वह रुद्र रूप है उसको धारन करने से मनुष्य सर्वत्र विजय होता है बारा मुखवाले रुद्राक्ष को केश प्रादेश्ट में धारन करें उसको धारन करने से मानों मस्तक पर बारा आधिते विराजमान हो जाते हैं तेरा मुखवाला रुद्राक्ष विश्व देवों का सवरूप है उसको धारण करके मनुष्य संपून अविस्ठों को पाता है तथा सौभागय और मंगल लाप करता है चवधय मुखवाला जो रुद्राक्ष है भै परमशिव रूप है उसे भक्ति पूर्वक मस्तक पर धारण करे इससे समझ सपापों का नाश हो जाता है गिरीराज कुमारी इस प्रकार मुखों के भेदों से रुद्राक्ष के चवधय भेद बताये गए हैं इन चवधय मंत्रों द्वारा एक से लेकर चवधय मुखवाले रुद्राक्ष को धारण करने का विधान है साधक को चाहिए कि वह नित्रा और आलत सिका त्याग करके श्रद्या भक्ति से संपन्न होकर संपूर्ण मनुलतों की सिध्धी के लिए मंत्रों द्वारा रुद्राक्ष को धारण करे रुद्राक्ष की माला धारण करने वाले पुरुष को देखकर भूत, प्रेत, पिशाच, डाकिनी, शाकिनी तथा जो अन्य द्रोहकारी राक्षस हैं वे सब की सब दूर भाग जाते हैं जो क्रतिम अभिचारादी प्रयोक्त होते हैं विसब रुद्राक्ष धारी को देखकर शर्शंक से ही दूर खिसक जाते हैं परवती रुद्राक्ष माला धारी पुरुष को देखकर में शिव भगवान विश्णूव देवी दुर्गा गणेश सूर्य तथा अन्य देवता भी प्रसन हो जाते हैं महिश्वरी इस प्रकार रुद्राक्ष के महिमा को जानकर धर्म की बढ़्धी के लिए भक्ती पूर्वक्त मंत्रों द्वारा विधिभत उसे धारण करना चाहिए मुनिश्वर भगवान शिव ने देवी पारवती के सामने जो कुछ कहा था वह सब तुम्हारे प्रशन के अनुसार मैंने तुम्हे कह सुनाया मुनिश्वरो मैंने तुम्हारे समक्ष इस विदेश्वर सहिंता का वर्णन किया है यह सहींता संपून सिद्धियां को देने वाली तथा भगवान शिव की आग्या से नित्मोक्ष प्रदान करने वाली है